पैंतीस वर्षीय व्यक्ति है, उड़ीसा के रहने वाले, हथेली भेजी है और इनका एक सवाल है कि हाथ में पैसा नहीं टिकता है। अगर हम इनके हाथ को देखें तो ये एक रेक्टेंगुलर हथेली है और उंगलियाँ काफ़ी छोटी है, फायर एलिमेंट हैंड है। क्या होता है फायर एलिमेंट हैंड? जल्दी जल्दी काम करना, एकदम से सोचना और अपनी योजना बनाना और काम के ऊपर अमल कर देना। थोड़ी सी ऐसे लोगों को रुक कर सोचना भी चाहिए, थिंकिंग कर लेना चाहिए, थोड़ा सा समय ले लेना चाहिए और उसके बाद में फिर काम को आरंभ करना चाहिए। यदि हम हथेली में देखें तो सबसे पहले जो हमको एक दुर्योग दिख रहा है, इस प्रकार का अगर लाइन बन जाती है, इसे वीनस गर्डल कहते हैं। वीनस गर्डल सूर्य पे और शनि पर्वत पे इन दोनों को सम्मिलित करके ही बनती है और इस प्रकार अगर वीनस गर्डल बन जाती है तो ये एक दुर्योग का साइन होता है। हालांकि ये कला तो कला और स्किल्स भी बढ़ा देती है, लेकिन इनकम गिरा देती है और जो मान सम्मान हमें मिलना चाहिए उसमें रुकावट करती है। कभी-कभी चरित्र को भी बदनाम कर सकती है ये वीनस गर्डल। वीनस गर्डल जब भी बन जाता है तो इस प्रकार हमारा जो माइंड है वो प्लेजर की तरफ ज़्यादा जाने लगता है और पेन की तरफ कम कम रहता है। जहां हम एफर्ट्स लगाते हैं या मेहनत करते हैं उसमें कमी हो जाती है और प्लेजर सीकिंग जो टेंडेंसी होती है वो ज़्यादा हो जाती है। खैर, इसका तो उपाय हो जाएगा। अब इस हाथ में जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे दिख रही है, इस प्रकार की लक लाइन। राहु क्षेत्र से यदि कोई लक लाइन उठकर और शनि पर्वत तक पहुंच जाए तो ये तो झटके का धन देती है, इकट्ठा बहुत सारा धन दे देती है। मेरा अनुभव ये बोलता है कि इस प्रकार की लाइन जिसके हाथ में भी होती है, ऐसे लोग अपने घर का पूरा ध्यान रखते हैं और बड़े से बड़े कुटुंब का पालन पोषण करने में भी सक्षम होते हैं। तो ये लाइन इनकी बहुत सुंदर बनी हुई है, जो इनकी लक लाइन है राहु क्षेत्र से निकलकर शनि पर्वत तक जा रही है। लगभग एज इनकी ये 45 और 46 के आसपास रहेगी। इसके बाद में इनको धन के लिए कभी पीछे घूम के नहीं देखना पड़ेगा। यदि हम माइंड लाइन की बात करें तो माइंड लाइन देखिए बाइफरकेट हो रही है, आगे से जाके यहाँ तक तो ठीक चलती है और एक जो ब्रांच है ऊपर की तरफ, एक ब्रांच नीचे की तरफ। नीचे की तरफ जो ब्रांच जा रही है वो ज़्यादा गहन है, ज़्यादा डार्क है, तो इसलिए इसका प्रभाव हमेशा ज़्यादा रहेगा। तो ये नीचे की लाइन कल्पनाशीलता को बताती है। ऊपर की तरफ देखिए, जब भी वीनस गर्डल पड़ेगा और शनि का पर्वत और सूर्य का पर्वत जब भी डेबिलिटेट होने लगेगा तो नीचे हमारे चंद्रमा भी गड़बड़ हो ही जाएंगे, क्योंकि जब भी शनि का पर्वत गड़बड़ होता है तो चंद्रमा हम गड़बड़ मानते ही मानते हैं। शनि के गड़बड़ होते ही चंद्रमा गड़बड़ हो जाते हैं।
तो ओवर थिंकिंग, माइंड स्विंगिंग की प्रॉब्लम और भी बहुत सारे जो दुख हम लेके चलते हैं दिमाग में, वो घड़ी घड़ी उभरते रहते हैं दिमाग में और हमें बेचैन रखते हैं। तो शनि का पर्वत जब भी डिस्टर्ब होता है तो हम ये मान लेते हैं कि चंद्रमा का भी पर्वत डिस्टर्ब हो ही जाता है। इस प्रकार देखिए यहाँ पर स्वेलिंग हो जाना, ये बताता है कि इनका मन ओवर थिंकिंग में लगा हुआ है और बहुत सारी चीज़ें एक साथ सोच रहे हैं। इनको जो कामयाबी नहीं मिल रही है और पैसा आता है और चला जाता है, उसका एक कारण तो ये मैंने बताया वीनस गर्डल। दूसरा कि यहाँ पर इनका मनी का ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी ठीक नहीं है, पूरी तरह क्लोज्ड नहीं है, तो ये भी एक कारण है। जबकि इनका दूसरा मणिबंध बहुत अच्छा बना हुआ है, तो धन तो आना ही है और धन तो इनके हाथ में आएगा ही, क्योंकि ये राहु की लक लाइन बनी हुई है। इनको जो उपाय करने हैं, एक तो ये वीनस गर्डल के उपाय कर लेने हैं और दूसरा उपाय इनको मंगल पर्वत पे, देखिए मंगल पर्वत पर इस प्रकार यहाँ पे क्रॉस बन गया है। अब मंगल पर्वत पर अगर इस प्रकार का क्रॉस बना हुआ है या इस प्रकार का यव का साइन बना हुआ है ऊपर की तरफ, ये मंगल दोष को ही दिखाता है। तो एक तो इनको ये करना है कि मंगल दोष को दूर करवाना है और वीनस गर्डल की उपाय तो मैं दे ही दूंगा। इससे इनकी धन की जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। शुक्र का पर्वत यदि हम देखते हैं तो बड़ा भारी और पूरी अच्छी स्पेस लेके बना हुआ है और शुक्र का पर्वत उठा हुआ भी है। सीधा ये इंगित करता है कि इनको जीवन में सारे सुख और लग्जरीज सब इनके पास में आ जाएगी। लक लाइन जो है, माफ़ कीजिए, जो इनकी व्यापारिक लाइन है वो काफ़ी अंदर से निकल के चली है। तो फैमिली के सपोर्ट से, ससुराल के सपोर्ट से, वाइफ के सपोर्ट से ये जो इनकी व्यापारिक लाइन है ये काम दे जाएगी अच्छा, और एक अच्छा बिजनेस भी दे जाएगी। अगर ये चाहते हैं कि नौकरी करें या बिज़नेस, हालांकि इन्होंने पूछा नहीं है, लेकिन बिज़नेस के इसके बिज़नेस के जो चांसेस हैं, जो पॉसिबिलिटी है, वो इस हाथ में ज़्यादा दिखाई दे रही है। तो निसंदेह इनको बिज़नेस ही करना चाहिए। हार्ट लाइन का इस प्रकार काला हो जाना ये दिखाता है कि हमें हमारे इमोशंस में बहुत सारे उतार और चढ़ाव भी देखने पड़ते हैं। सूर्य पर्वत पर जो लाइन बनी है, इनका एक सवाल भी था कि क्या ये हम मछली मान सकते हैं? नहीं, ये मछली नहीं है। सूर्य की लाइन अच्छी बनी हुई थी, अभी थोड़ी सी वीक जा रही है, क्योंकि यहाँ से राहु की रेखाएँ ग्रहण लगा रही हैं और आप देखेंगे ग्रहण उंगलियों तक भी लग गया है। तो सूर्य का पर्वत और शनि का पर्वत वीनस गडल बनने के कारण ज़्यादा डेबिलिटेट हो गया है। तो दो रेमेडी तो इन्हें खास यहाँ पे चाहिए है और एक इनको यहाँ पे मंगल का पर्वत भी ठीक करना है। बुध का पर्वत अगर हम देखें तो थोड़ा सा दब ज़रूर गया है, लेकिन इस प्रकार की अगर लाइन बनी होती है वर्टिकल लाइन, तो ये वाणी को बड़ा मधुर रखती है, व्यापारिक बुद्धि भी बहुत अच्छी रखती है। सूर्य के पर्वत के अलावा शनि पर्वत पे दिक्कत है और यदि हम गुरु पर्वत पे जाते हैं तो गुरु का पर्वत भी थोड़ा सा अगर हम माने कि औसत से नीचे थोड़ा सा ये काम कर रहा है, क्योंकि गुरु का पर्वत इस तरफ शिफ्ट हो गया है अपने केंद्रित भाव से, शनि की ओर चला गया है। हालांकि इनकी जो ग्रोथ लाइन है वो समय समय पर अच्छी बनी हुई है, ये ग्रोथ हमेशा देती जाएगी। जो इनको खास उपाय जो करना है, ये सबसे पहले तो इनको मंगल का उपाय कर लेना है, क्योंकि इस प्रकार का क्रॉस बनेगा तो ये मंगल दोष को ही डिफाइन करता है। अंगूठा इनका थोड़ा छोटा ज़रूर है, लेकिन हम इसे बहुत ज़्यादा छोटा नहीं मान सकते हैं, लेकिन औसत से ये छोटा है। और यहाँ पर बीच वाला जो हिस्सा है, इनकी बौद्धिक जो क्षमता है ये इसको इंगित करता है, ऊपर वाला इच्छा शक्ति को करता है, ये दोनों अच्छी चीज़ है। नीचे वाले अगर क्षेत्र में देखें तो ये हमारी सेक्स लाइफ को डिनोट करता है, यहाँ पर वीकनेस ज़रूर दिख रही है। तो यहाँ पर भी उस उपाय को हम अपने अन्य उपायों में सम्मिलित भी कर लेंगे। फैमिली के अगर दृष्टि से देखा जाए तो तीसरा मणिबंध जब अच्छा बना होता है तो फैमिली का सुख और वाइफ का सुख भी अच्छा ही मिलता है। तो ख़ास मैं इनको व्हाट्सएप पे दो उपाय दे रहा हूँ ताकि इनका वीनस गर्डल हट जाए और मंगल पे जो क्रॉस बने हुए हैं जहाँ कामयाबी नहीं मिल रही है उसे भी हम दुरुस्त कर पाएँ। श्री गणेश करें, Palm Blog को सब्सक्राइब करें।